दोस्तो फ्रेश क्रीम से विपिंग क्रीम से काफी सारे आईस क्रीम हमने आज तक बनाए हैं पर क्या पीना क्रीम कोई पढ़िया सा आईस क्रीम बन सकता है हेलो दोस्तों काफी सारे रिक्वेस्ट पर आज हम बना रहे हैं पीना क्रीम का पहुत ही क्रीमी क्रीमी आइस क्रीम इस आइस क्रीम से चोकोबर बनाने का और हाँ बिना मोल्ड के भी इन्हें बनाने का बड़ा असान तरीका बताऊंगी मैं आपको बस वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर देना ताकि मेरा कोई भी नया वीडियो आप मिसना करो तो चलिए चोको बार बनाने के लिए न सबसे पहले मैंने ये आधा लिटर फुल क्रीम दूद लिया है आधा लिटर मतलब दो कप दूद है ये इसमें से बिलकुल थोड़ा सा दूद एक कटोरी में निकाल लेना और इस दूद में डालने के लिए अब मैंने ली है मिल्क पाउडर पाउडर से थोड़ी सी जादा ही मिल्क पाउडर ली है मैंने पाउडर और एक चमच एक्स्ट्रा है ये ये घर की थोड़ी सी मलाई थी तो वो भी मैंने इसमें डाल दी है अच्छे से मिला देना इन्हें मिल्क पाउडर और घर की मलाई आईस क्रीम को क्रीमी ट करेंगे गरम दूद है चीनी को घुलने में जाता समय नहीं लगेगा तो यह देखे दो तिन मिनिट में चीनी भी खुल गई है और दूद भी उबलने लगा है पर हमने इसे और एक दो मिनिट ऐसे ही उबलने देंगे ताकि यह थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए और अब यह कुछ ऐसे लग रहा है यह तो यह जो दूद हमने साइड में निकाल कर रखा है ना इसमें हम थोड़ा सा कॉन फ्लोर डाल कर मिलाएंगे और कॉन फ्लोर के इस खोल को भी दूद के इस मिश्रण में डाल कर अब कम से कम दो से तीन मिनिट लो मीडियम फ्लेम पर लगातार च क्रीमी क्रीमी और गाढ़ा लग रहा है ना तो फ्लेम को बंद कर देना इससे गाढ़ा इसे ना करना क्यूंकि ठंडा होने के बाद नहीं और गाढ़ा हो जाएगा पूरी तरीके से नॉर्मल टिम्टरेचर पर आने के बाद ना मैंने इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कि करेंगे हम फिर दो मिनिट ना हम इसे विस्क पी करेंगे ताकि यह बैटर इक्तम हलका हो जाए तो देखे दोस्तों बीना क्रीम ही सिंपली तूद से वनिला इस क्रीम का बैटर बनकर रेडी है थोड़ी सी जादा मिल्क पाउडर यूज़ करने से और घर की मलाई यूज़ करने से बीना क्रीम के भी बहुत ही बढ़िया इस क्रीम बनता है दोस्तों इसे आप ऐसे ही किसी डिबे में डाल कर सेट करके स्कूप से सव कर सकते हो पर आज हम ना इसे चोकोबार ही बनाएंगे अब इस दूसरे पाउल के मिश्रण को भी बढ़िया से मिक्स करेंगे हम औ कोगो पावडर के पदले आप चाहो तो थोड़ा सा चॉकलेट सीरफ है आपके पास तो वो डाल सकते हो नहीं तो कोई भी चॉकलेट मेल्ड करके भी आप इसमें डाल सकते हो ठीक है अब बहुत ही बढ़िया से इसे भी हम लिस्ट करेंगे और बिना क्रीम का एक्तम क्रीमी क्रीमी चॉकलेट ऐस्क्रीम वह भी फटाफट से बनकर रेडी है। जोस्तों आपको पता है ना ऐस्क्रीम बनाने के लिए अलग-अलग तारीके के मोल्ड्स मिलते हैं मैंने यहाँ पर यह सिलिकोन मोल्ड योज किया है आज अज बन्टि परफ़स है यह इसमें केक्सिकल्स भी बहुत ही अच्छे से बनते है केक्सिकल की रेसिपी मैंने आपके साथ पहले शेयर की थी अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो कमेंट्स की लिंक ज़रूर चेक करना ठीक है और अब यह देखे तीन में से दो में मैंने यह वनीला आइसक्रीम का मिश्रण डाला है एक किसी भी स्टेशनरी शॉप में या गिफ्ट शॉप में आपको यह असानी से मिल जाएगी ठीक है एक दम स्ट्रेट लगाना स्टीक को और अब एक प्लेट में इसे रखकर इस मोल्ड को न ऐसे क्लिंग फिल्म से कवर करके फ्रीजर में रखेंगे हम ताकि इस पर आइस क्र कंटे या उवर नाइट फ्रीजर में रखना होगा तो चलिए अब ना मैं आपको बिना मोल्ड के जोकोबार बनाना बताती हूं उसके लिए यह दिखे इस तरीके के जो पेपर कप्स मिलते हैं मार्केट में इसमें से चार कप निकाल लिए है मैंने एकदम मड़े भी नहीं है एकदम छोटे भी नहीं है मेडियम साइज के लिए है कप मैंने अब इन में आइस क्रीम का मिश्रन भरने से पहले मैंने यहाँ पर लिया है यह लगपक 70 ग्राम मिल्क कंपाउंड चॉकलेट और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर यह डार्क कंपाउंड चॉकलेट भी लिया ह है गर्मी है तो चॉकलेट थोड़ा सा मेल्ट हो ही जाता है डोंट वरी तो दोस्तों मोल्ड वाले और बीना मोल्ड वाले आइस क्रीम में यही डिफरेंस है इनकी प्रोसेस उल्टी है मतलब क्या मोल्ड वालों में हमने पहले आइस क्रीम का मिश्रन भरा है उसे बाद में ह ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि आज ओल्रेडी चॉकलेट काफी सॉफ्ट है तो यह देखिए बस दो मिनिट में बढ़िया से चॉकलेट मेल्ट भी हुआ है अब एक पेपर कप में एक से डेड़ चमच मेल्टेट चॉकलेट डाल कर इसे ना हम इस तरीके से घुमाते हुए फैलाते जाएंगे फिर इसे ऐसे उल्टा पकड़ कर एक्स्ट्रा का चॉकलेट आप ऐसे बाउल में ही गिरा सकते हो यह देखिए ऐसे ही और तीन कप हम चॉकलेट कोटिंग करके रेडी करेंगे और एक्दम अच्छे से सेट होने के पाद आप इस पर इस तरीके से और एक अच्छे से ड्राय हो जाए ना तब हम इसमें आइस क्रीम का मिश्निन डाल देंगे दो में वनीला का डालेंगे दो में चॉकलेट का डाल देंगे और फटा फट से बहुत ही पढ़िया से आइसक्रीम बनाएंगे ठीक है तो दोस्तों आप इन्हीं मोल्ड में बनाओ बिना जो चीज है आपके पास उससे कवर करना अगर इन में से कोई चीज नहीं है ना तो सिंपली कोई प्लास्टिक के बैग होती है ना उसका एक टुकडा लेकर उससे आप कवर कर सकते हो हाँ पर कवर ज़रूर करना ताकि इस पर आइस क्रीस्टल्स ना जमें और अब नाइफ स इससे पहले थोड़ा सा कट लगाएंगे हम और फिर इसमें आइस क्रीम के स्टीक लगा देना इस तरीके से रेडी करके इन सब को मैंने उवर नाइट फ्रीज में रखा था तो चलिए अब आपको इसे टीमोल भी करके दिखाती हूं मैं यह देखिए बस उपर का पेपर आ अपने आप निकलाएंगे कुछ भी नहीं करना है बहुत असानी से निकलाते हैं यह यह देखिए यह दो चौकलेट आइसक्रीम वाले यह वनिला आइसक्रीम वाला इसमें थोड़ा सा आइसक्रीम मेरा कम पढ़ गया कोई बात नहीं ऊपर का चौकलेट का कवर देखना बनाने में असान है सर्विंग के लिए अच्छे है कम आइसक्रीम में ऐसे छोटे छोटे काफी सारे चोकोपारा पना सकते हो इसली कब की साइज इससे भी छोटी हो तो भी क्यूट लगेगा यह तो इससे जरूर ट्राइ करना दोस्तों और अब अपने मोल्ड वाले आइसक के लिए ना हम थोड़ा सा मिल्क कंपाउंड और थोड़ा सा डार कंपाउंड का मिश्रण यूज करेंगे मैंने इनका प्रपोर्शन सेवेंटी थर्टी ऐसे रखा है और इसको भी आज मैंने बिना डबल बॉयलर बस गरम पानी में ऐसे रखकर ही मैट किया है इसे मैट करत रभस छोटे चम्मच refine oil भी डाला है पहले जब मैंने चॉकलेट को मेल्ट किया था ना तब भी मैंने उसमें थोड़ा सा रिफाइन डाला था मैं बता ना भूल गई आपको तो बढ़िया से चॉकलेट को मेरिट करने के बाद इसको मैंने एक लास में निकाल कर रखा है तो यह देखें यह मोल्ड वाले आइसक्रीम भी बहुत ही पढ़िया से सेट हुए है इन में से भी एक चोकोबर बना कर दिखा परके इजीली निकाल सकते हो आप तो देखें दोस्तों क्या अमेजिंग लग रहा है यह बहुत ही बढ़ी आइसक्रीम बना है इसे आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हो पर यहां पर यह चॉकलेट इसका वेट कर रहा है तो फटा फट से मैंने इस आइसक्रीम को चॉकलेट के ग्लास में टूबो दिया है और तूरांती से पाहर भी निकालना है और आप देख सकते हो कुछ सेकेंड्स में गजब का डिलिशियस चोकोबार बनकर रेडी है क्योंकि आइसक्रीम एकदम चील्ड होता है न तो चॉकलेट को इस पर सेट होने में बस कुछ सेकेंड्स ही आप मुझे यूट्यूब फेस्बूक या इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो और हाँ इससे पहले भी एक चोकोबार की बहुत ही सिंपल सी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की थी अगर आप वह देखना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट इसमें रखी है चेक जरूर करना बाइंटी केर इंजॉएं